दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। आखिर कहां से हुई थी चाय की शुरुआत और किसने दिया था इसे ये नाम, आइए जानते हैं। चीन के शासक ने गलती से की थी चाय की खोज। चाय का इतिहास चीन से जुड़ा हुआ है। प्रचलित कहानी के मुताबिक 2732 ईसा पूर्व में चीन के शासक शेंग नंग ने chai ki khoj की थी। शेंग नंग ने ऐसा गलती से कर दिया था। दरअसल हुआ ये कि एक बार कुछ जंगली पत्तियां उनके उबलते पानी में जा गिरी। पत्तियों के खौलते ही पानी में से अच्छी खुशबू आने लगी, साथ ही उसका रंग भी बदलने लगा। जब शासक ने इस पानी को पिया तो उसका टेस्ट बहुत पसंद आया। उस पानी को पीते ही शरीर में ताजगी आ गई। उन्हें लगा जैसे उनके शरीर का हर हिस्सा इस लिक्विड को खोज रहा हो। उस दौरान शेंग नंग ने चाय का नाम चा रखा था। अंग्रेजों ने भारत को चाय से मिलवाया। भारत में चाय के शुरुआत की कहानी बेहद दिलचस्प है। दरअसल गवर्नर जनरल लॉर्ड बेंटिक 1834 में जब भारत आए तो उन्होंने Assam में देखा कि वहां के लोग चाय की पत्तियों के साथ उबालकर पानी पीते हैं, जिसे वो दवाई की तरह इस्तेमाल करते थे। तब बेंटिक ने एक समिति बनाकर Assam के लोगों को चाय की जानकारी दी, जिसके बाद चाय की परंपरा भारत में शुरू हो गई। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और अगर चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।